अस्सलाम वालेकुम, this is Kartar Kumar and you all guys are watching Superior Plus by Kartar Kumar. आज के लेक्चर के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं Avogadro's Law को, एंड ये हमारे पास थर्ड गैस लॉ है जिसको हम डिटेल के अंदर कॉन्सेप्चुअली अंडरस्टैंड करेंगे कि एवोगैड्रो अंकल ने आ, क्या वजाहत कही थी, क्या मतलब बड़ा ऐलान कर दिया था एंड जिसकी वजह से हमारी फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री की किताबों में इन अंकल का नाम आ रहा है। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये सारे नोट्स बिल्कुल फ्री में चाहिए, व्हाट्सएप नंबर नज़र आ रहा है, यहाँ पे मैसेज करो या डिस्क्रिप्शन में, ग्रुप की डिस्क्रिप्शन में आपके पास इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ग्रुप की लिंक है, वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाओ। उस ग्रुप में हम फ्री के अंदर बिल्कुल नोट्स दे रहे होते हैं। उसके अलावा अगर आपको ई कैट और एम कैट की बैचेस ज्वाइन करनी है जिसके अंदर हम पूरी तैयारी करवा रहे हैं, हमारे आगा खान के अंदर बारह प्लस बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, नस्ट के अंदर बीस प्लस गए हैं, जिकी के अंदर फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स मिली है बच्चों को, तो आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। छः हज़ार पाँच सौ रुपये पूरे साल की फ़ी, हम आपको पूरी तैयारी करवाएंगे। उसके अलावा आपको ट्यूशन चाहिए class nine ten eleven twelve, nine ten eleven twelve, Sindh board, federal board, Punjab board, कोई भी पाकिस्तान का बोर्ड हो, ए लेवल्स ओ लेवल्स, हमारी पूरी फैकल्टी है, टीम है। ए लेवल्स के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चों के फाइव फाइव ए स्टार्स आए हैं, ओ लेवल्स के अंदर तेरह तेरह भी बच्चे उठाते हैं, उनको वो भी दिलवाए हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे टॉप पर हैं। तो अगर आपको कोई भी सब्जेक्ट की ट्यूशन चाहिए, आपको नोट्स दी जाएंगे। हमारी जो फैकल्टी है, इंटरनेशनल फैकल्टी है, हांगकांग, यूएसए एंड फलां ठिकाना के टीचर्स हैं, लंदन के टीचर्स हैं, जो कि कैम्ब्रिज के खुद के टीचर्स हैं, तो इसकी वजह से वो प्रॉपरली उनको आइडिया है कि किस तरीके से पढ़ाना है, क्या नहीं पढ़ाना। So we have been teaching since two thousand seventeen और टू थाउजेंड एटीन, तो हमें पता है किस हिसाब से करना है। बहुत ज़्यादा कम फी आप अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके बस बता दें एम कैट लेना है या ट्यूशन चाहिए, बिला बिला बिला। दूसरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लास्ट थिंग is that, अगर आप हमारे इतने फ्री वाले काम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं, हम आपके लिए बना रहे हैं, और लाइक कर लें और, और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। सदका जारिया है, मुल्क को तरक्की बढ़ाने के लिए आपको हेल्प करनी होगी जैसे मुल्क हमारा आगे बढ़े। आप ये काम कर सकते हैं घर बैठ के। Avogadro's Law भाई एक दो चीज़ें छोटी सी बोलता है। एवागाड्रो क्या बोलता है, छोटी सी बात बोलता है, volume is directly proportional to number of moles. अगर हम गैस का Temperature और प्रेशर कांस्टेंट रखो, तुम लोग Temperature और प्रेशर क्या करो, कांस्टेंट रखो, ये दोनों फैक्टर्स, तो तुम अगर नंबर ऑफ मोल बढ़ाओगे, एक मोल है तो वॉल्यूम कितना है 22.4। अगर तुमने तुम्हारा तुमने क्या किया, वॉल्यूम को डबल करना है ना, तुम नंबर ऑफ मोल बढ़ा दो, वन से टू कर दो, तुम्हारा कितना हो जाएगा 44.8। मतलब तुम नंबर ऑफ मोल बढ़ाओ, एटम्स बढ़ाओ, तुम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ाओ, तुम्हारा वॉल्यूम बढ़ता चला जाएगा। प्रेशर और Temperature तुमने अगर कांस्टेंट रखना है तो ठीक है। क्या बोलता है, at fix temperature and pressure volume of gas directly proportional to the amount of gas. Amount कितना है, अमाउंट ऑफ गैस कहते हैं नंबर ऑफ मोल को, ठीक है। तो तुम्हारा volume of a gas G is directly proportional to amount of gas N of gas, number of moles of gas. अगर तुम एन को ट्वाइस करोगे, एन को टू एन कर दोगे, तुम्हारा वॉल्यूम भी टू we हो जाएगा।
Right, this is the thing. ये मैथमेटिकल क्या टर्म होगी इसकी, तुम्हें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लिखा हुआ है, इसका तुम्हें कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करवाना होगा। कांस्टेंट क्या होगा, V is equal to K N, right. तो V upon N बराबर है कांस्टेंट K के। फॉर सेम गैस अगर तुमने वॉल्यूम V1 है एट N1 moles पर, ठीक है, ये कांस्टेंट की आएगा for condition, set of condition है, तुमने नंबर ऑफ मोल्स चेंज करके वी एन टू कर दिए तो तुम्हारा वॉल्यूम we to हो जाएगा, उसका भी कांस्टेंट की आएगा। जब तुम दोनों को इक्वेट करोगे, चूंकि गैस सेम है और तुम जनरली कोई भी गैस हो तुम्हारे पास नंबर ऑफ मोल्स वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, it doesn't matter, nature of gas इसके ऊपर डिपेंड नहीं करती, आपकी नेचर ऑफ गैस डिपेंड नहीं करती। तो तुम क्या करो, इन दोनों को इक्वेट करोगे तो क्या आएगा, V one upon N one बराबर है V two upon N two, ये बराबर है कांस्टेंट के। ये क्या है, नंबर ऑफ मोल्स, इनको कहते हैं amount of gas. Number of mole को तो हम अमाउंट कहते हैं। मैंने एक बात बताई थी, amount is not equal to mass, amount और मास बराबर नहीं, अमाउंट कहते हैं नंबर ऑफ मोल्स को, ये बात याद रखने की है, ठीक है। तो ये तुम्हें एक रिलेशनशिप प्यारा सा आ गया है। ये नोट्स तो मैं अभी गलत यानी गंदे बन रहे हैं, लेकिन इसको मैं अलग से टाइम निकाल के सेट करके वहाँ पे ग्रुप के अंदर अच्छा करके भेज दूंगा इसको। ये क्या रिलेशनशिप आपको मिल गया प्यारा सा कि भाई नंबर ऑफ मोल्स का क्या चक्कर है। तुम बुक को पढ़ोगे कि इटालियन जो आया एक साइंटिस्ट था एमिडियो एवागेड्रो, जिसके अंदर एवागाड्रो लॉ आपको दिया और जो आपको ये चीज़ें बताई कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल गैस क्या है। एवागाड्रो क्या कहता है, equal volume of all gases contain the same number of molecule at the same temperature and pressure. भाई equal volume of all gases, भाई ये गैस एक है, ये गैस ए है जिसके अंदर एच टू है, ये कितनी है, ये बीस लीटर है, ये गैस टू है, बी गैस है, ये क्या है, ओ टू है, ये भी बीस लीटर है। तो भाई इक्वल वॉल्यूम है दोनों का, दोनों का क्या है, A volume of A is equal to volume of B. तो इन दोनों गैसेस के अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल बराबर होंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल दोनों के बराबर होंगे, भले ये ओ टू बड़े साइज की हो, भले ये एच टू छोटे साइज की हो, कोई इशू नहीं है इनके ऊपर, लेकिन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल दोनों के बराबर होंगे। दोनों का प्रेशर और Temperature कांस्टेंट है भाई, ये बात याद रखना, temperature and pressure is equal to same, same है तो तुम्हारे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल दोनों के बराबर होंगे, तभी तो इनका वॉल्यूम सेम है, ये कहता है तुम्हें। उसके बाद तुम्हारी डिडक्शन क्या आई, ये स्टेटमेंट आई एवागाड्रो लॉ की कि volume of gas directly proportional है अमाउंट ऑफ गैस के ऊपर, सिंपल। एवागाड्रो लॉ को दो स्टेटमेंट के थ्रू बयान किया जा सकता है। एक मोल गैस का वॉल्यूम कितना होता है पता है? एक मोल गैस का, कोई भी गैस उसके अंदर एक मोल पार्टिकल्स है, उसका होगा 22.4 लीटर्स, 22.4 लीटर्स उसका वॉल्यूम होगा, राइट।
तुम इसकी स्टेटमेंट को इन इन तरीक़ेकार से डिफाइन कर सकते हो। ये दो तरीक़ेकार है एवागाड्रो लॉ की स्टेटमेंट को तुम जो इन्होंने किया था इसको दो वेज के अंदर ऐसे एक्सप्लेन कर सकते हो। ये हमने नोट्स के अंदर ऐड कर लिया। बड़ी प्यारी किताब है, हम सिर्फ एक किताब से नहीं देख के पढ़ाते, ये हमारी किताब है, दूसरी ओल्ड फिजिक्स की बुक भी रखी हुई है। आपको तमाम चीज़ों का फील है, कॉन्सेप्ट है। तो ट्यूशन्स ले सकते हैं, हम आपको assignment, weekly test, monthly test लेते हैं, ई के एम डी केट की बैचेस ले सकते हैं। बकाया नोट्स चाहिए व्हाट्सएप पे मैसेज कर लो या ग्रुप के अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है ग्रुप की, ज्वाइन कर लो, वहाँ पे फ्री के अंदर आते रहते हैं नोट्स। तो तब तक के लिए खुदा हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब किए और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें कि मुल्क का भला हो और जो है और हम जो है तरक्की की तरफ जाएं। तो अल्लाह हाफिज़, मेरे लिए दुआ कीजिएगा।